हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel study zone पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Mahadiscom यानी mahavitaran भर्ती 2019-2020 के बारे में। जैसा कि इस दोस्तों, इस वीडियो में आपको कोई अपडेट नहीं देने वाला हूं, क्योंकि मेरे पास Mahadiscom, उपकेंद्र सहायक और विद्युत सहायक को लेकर कोई अपडेट नहीं आया हुआ है। पर दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ बताने वाला हूं, क्योंकि दोस्तों ऐसा करने से आपकी जो विद्युत सहायक और उपकेंद्र सहायक की जो 5000 और 2000 भर्ती निकली थी, उसको अगर आप ऐसा करते हैं, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स अगर ऐसा करते हैं, तो जो आपकी मेरिट लिस्ट है और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है डेट, वो जल्द से जल्द आ सके। अब दोस्तों, हमें तो ये पता नहीं है कि जो हमारा जो महाराष्ट्र आरक्षण कब ख़त्म होगा और कब इसकी जो भर्ती की रिक्वायरमेंट आएगी, जैसे कि डीवी आएगी, मेरिट लिस्ट आएगी। अब जब तक आरक्षण खत्म नहीं होगा तब तक क्या हमारी विद्युत सहायक और उपकेंद्र सहायक की भर्ती ऐसे ही पड़ी रहेगी? ऐसे ही दोस्तों डेढ़ साल इस भर्ती को हो गया लेकर, काफ़ी सारे बहुत सारे दे, देरी हो गए। काफ़ी लोगों ने कहा कि अगर भर्ती नहीं निकली तो आंदोलन होगा, तो, तो बहुत कुछ होगा। और काफ़ी सारे जो कर्मचारी हैं उनकी भी मैंने आपको इस वीडियो में कॉल रिकॉर्डिंग सुनाई, तो पारा पारी सब चीज़ मैंने बताई, तब भी आपकी जो मेरिट लिस्ट निकली, जब डेट नज़दीक आया तो आपकी मराठा आरक्षण के चलते जो है आपकी वो स्थगित कर दी गई, रोक दी गई आपकी डीवी को, मेरिट लिस्ट को, और साफ-साफ कह दिया गया कि जब तक आरक्षण खत्म नहीं होगी तब तक आपकी ना मेरिट लिस्ट निकलेगी ना डीवी आएगी। तो दोस्तों, जब तक मान लीजिए अगर आरक्षण 3 से 4 महीना चले उसकी कोर्ट में केस, तब तक तो आपकी डीवी और मेरिट लिस्ट होगी नहीं। तो दोस्तों, जैसा कि दोस्तों आपने कुछ दिनों पहले ही रेलवे और एसएससी के लिए देखा होगा कि जैसे कि दोस्तों आंदोलन हुए थे, तो सबसे पहले दोस्तों आपको करना क्या है, रेलवे एसएससी की तरह जो आपकी जो, जो कैंडिडेट विद्युत सहायक और उपकेंद्र सहायक भर्ती से जो रिलेटेड है, जो चाहते हैं कि जो हमारी जो मेरिट लिस्ट और डीवी जल्द से जल्द हो जाए, तो उसके लिए दोस्तों सबसे पहले आपको ट्विटर पर जाके सबको सब लोग मिलकर ट्वीट करेंगे। एक दो एक करने से कुछ नहीं होगा दोस्तों। आपकी अगर उपकेंद्र सहायक और विद्युत सहायक की भर्ती चाहिए, रिजल्ट चाहिए, तो आपको ट्विटर पर जाके आपको सबको ट्वीट करना होगा। तो दोस्तों किसको किसको ट्वीट करना होगा मैं आपको बताने वाला, जैसा कि आपके स्क्रीन पे भी दिख रहा होगा, आप इनको ट्वीट कर सकते हैं। जैसा कि at the rate C M O Maharashtra हैं, इनको आप ट्वीट कर सकते हैं अपनी भर्ती को रिलेटेड, कि जब तक प्रेशर नहीं बनेगा दोस्तों तब तक आपकी जो मेरिट लिस्ट और डीवी नहीं निकलने वाली है, क्योंकि आरक्षण की तो अभी डेट ही नहीं है। मान लीजिए मे बी इस महीने शायद इनकी एक और हियरिंग है, उसके बाद क्या होगा आरक्षण को लेकर तभी नहीं। तो दोस्तों जैसे ही कि रेलवे का आपकी पता है 2018 की भर्ती थी, लगभग 2 साल उस भर्ती को हो गया था। जब तक कैंडिडेटों ने उनको लेकर प्रोटेस्ट नहीं किया, उनको लेकर आंदोलन नहीं किए, उनको लेकर ट्वीट नहीं किया, क्योंकि दोस्तों आपको पता है कि रेलवे और एसएससी की जो ट्रेंडिंग टॉपिक बन चुकी थी हैशटैग लगाकर स्पीक वॉइस ऑफ को लेकर कि ये ट्रेंडिंग टॉपिक बन गई थी, इसके चलते आप देख सकते हैं उनकी रिजल्ट भी, उनकी एग्ज़ाम डेट भी आई और एडमिट कार्ड भी है और उनकी जो एग्ज़ाम भी अब कुछ दिन बाद होने लगेगी। तो इसी तरह दोस्तों आपको भी Mahadiscom उपकेंद्र सहायक को भर्ती से रिलेटेड आपको कुछ कुछ ट्वीट करने हैं और काफ़ी सारे कैंडिडेट्स को करने हैं। जब तक उन तक ये ट्वीट नहीं पहुंचेंगे तब तक वो हमारी भर्ती आरक्षण के चलते रुकी रहेगी। अगर ऐसा करते हैं तो मे भी हो सकता है कि आपकी जो है Mahadiscom और उपकेंद्र सहायक की जो भर्ती है जल्द से जल्द उसके लिए प्रोसेस स्टार्ट किया जाए। क्योंकि दोस्तों इसको आपको ट्वीट करना है CMO Maharashtra Ajit Pawar speaker Raj Thackeray, Sandeep Darbar, जैसे कि नितिन राउत एनएसी, जैसे कि power speaker RRP speaker Jayanti RP Patel, जैसे कि दोस्तों ये सबको आपको ट्वीट करना है आपकी भर्ती से रिलेटेड। अगर आप इस तरह से काम करते हैं, अगर आप ट्विटर पर जाके अकाउंट अगर आपकी है तो अकाउंट बना लीजिए, नहीं है तो अभी अकाउंट बनाइए, क्योंकि दोस्तों ट्विटर पे अगर आप टॉपिक पे कमेंट करेंगे विद्युत सहायक और मेरिट लिस्ट को लेकर, तो आपकी भर्ती को लेकर काफ़ी सरकार जो है जल्दी से जल्दी, जो महाराष्ट्र सरकार है उसे जल्दी से जल्दी सोचेगी और जब सोचेगी तभी आपकी जो है मेरिट लिस्ट निकलेगी, वरना दोस्तों आपकी ऐसे ही टालते रहेंगे, डेढ़ साल से ऐसे ही टल गई और दोस्तों अभी आगे कितनी दिन टलेगी ये तो नहीं पता है, क्योंकि आरक्षण कब ख़त्म होगा कब नहीं ख़त्म होगा अभी आप, आप भी जान ही रहे हैं। तो दोस्तों इसी को ट्वीट करना है। तो फिर अगर मिलते हैं कुछ नई अपडेट्स के साथ, तो दोस्तों ट्वीट करना है, क्योंकि एक दो के ट्वीट से काम नहीं चलेगा, काफ़ी मात्रा में आप लोगों को ट्वीट करना है इन सबको जो जो आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है। तो दोस्तों काफ़ी सारे कैंडिडेट्स ट्वीट करते भी हैं और काफ़ी सारे कैंडिडेट्स नहीं भी करते हैं, जो नहीं करते हैं उनको भी ट्वीट करना है। तो फिर मिलते हैं दोस्तों, I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो पसंद आया है तो लाइक करेंगे, चैनल पर नए हो Subscribe करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करेंगे। दोस्तों शेयर करना ही बहुत ज़रूरी है आपको इस वीडियो को। तो फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।